हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 14.1 का Question number 5। तो Question number 5 क्या कहता है, let A B be the centre of two circles of equal radii. तो यहाँ पे कह रहा है कि ए और बी जो है वो किसी दो सर्कल के सेंटर हैं, जिनके, और ऐसे कौन से दो सर्कल हैं जिनकी रेडियस सेम है। Draw them so that each one of them passing through the centre of the other. तो हमें इन सर्कल्स को इस तरह से ड्रॉ करना है कि एक जो है सर्कल का सर्कल जो है वो दूसरे के सेंटर से पास हो। जैसे अगर हमने यहाँ पे ये ए पॉइंट ले लिया और इसको सेंटर मान के हमने एक सर्कल ड्रॉ किया, ठीक है, तो दूसरा पॉइंट कहाँ पे होगा, जहां से ये सर्कल पास हो, यानी हम मान लेते हैं कि यहाँ कहीं पे होगा, तो इसको हमने बी मान लिया। और फिर हमने जब इसको सेंटर माना तब हमने सर्कल बनाया, तो वो दूसरा कहाँ से जाएगा, इस तरह से। तो ये वाला जो ये वाला जो सर्कल है वो इस पॉइंट से जा रहा है, ये वाला सर्कल जो है वो इस पॉइंट से जा रहा है, तो इस तरह के सर्कल बनेंगे, ठीक है। आगे कहता है कि the centre of the other, let them intersect at C and D. हम मान लेते हैं कि ये जो इंटरसेक्ट कर रहे हैं ये पॉइंट है सी और डी, तो हमने इसको सी मान लिया, इसको डी मान लिया, कोई भी आप पॉइंट मान सकते हैं। आगे कहता है कि examine whether A B and C D are at right angle. A B और इसके ऊपर ये जो बार लगा होता है इसका मतलब होता है कि ये एक लाइन सेगमेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे ए बी लाइन सेगमेंट हमें बनानी है इस तरह से, फिर सी डी लाइन सेगमेंट बनानी है इस तरह से, और फिर देखना है कि क्या ये राइट एंगल पर काटते हैं या फिर नहीं, यहाँ पे 90 डिग्री एंगल बन रहा है या फिर नहीं बन रहा है। तो हम क्या करते हैं, पहले सर्कल ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम ले लेते हैं कोई पॉइंट ए और इस पॉइंट के ऊपर हम इस पॉइंटर को रखते हैं इस तरह से, और एक ये सर्कल बना लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरा पॉइंट, दूसरा जो सर्कल बनेगा वो कैसा बनेगा, देखो ये ए वाला हमने बनाया है, ये हमारा बी से पास होके जाएगा, तो हमने कहीं यहाँ पे मान लिया कि ये होगा बी, तो दूसरा सर्कल जो है वो इस तरह से बनेगा क्योंकि वो ए को भी पास होना चाहिए। तो यहाँ पे इस पॉइंट को हम मान लेंगे बी, ठीक है। और जहां पे ये सर्कल कट कर रहे हैं उनको हमने पॉइंट क्या दिए, सी और डी। तो यहाँ पे इसको हम मान लेते हैं ये सी है, इसको हम मान लेते हैं ये डी है। अब इन पॉइंट्स को हम मिला देते हैं, तो यहाँ पे ए बी क्या आएगा हमारा इस तरह से, ये हमारा ए बी हो जाएगा। और सी डी किस तरह से ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे इन दो पॉइंट्स को हम मिला देंगे, ठीक है, इस तरह से।
तो ये दोनों जब हमने पॉइंट मिला दिए तो यहाँ पे ये एक एंगल बन गया। ये एंगल क्या होगा हमारा, 90 डिग्री होगा। और इसको हम मेजर भी कर सकते हैं, इसको हम प्रोटेक्टर से मेजर कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये इसको हम रखेंगे इस तरह से, और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये जो लाइन है ये पूरा 90 डिग्री पे जा रही है। तो इसका मतलब इसका एंगल जो है 90 डिग्री बन जाएगा। तो यहाँ पे लिख देंगे हम hence A B and C D at right angle, right angle. ठीक है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।